नमस्कार दोस्तों, करेंसी प्री मार्केट एनालिसिस पे आप सभी का स्वागत है। आज है आपका 28 सितंबर 2023 एंड मैं हूं आपका होस्ट आशीष बरुआ। आइए देखते हैं कि ओवरनाइट में करेंसी पेयर्स में क्या-क्या एक्टिविटीज हुआ है एंड यहाँ से क्या एक्सपेक्टेशंस लगता है। तो डॉलर इंडेक्स से चालू करते हैं। डॉलर इंडेक्स 106.62, जैसे ही आपका 105.50, 105.75 का रेजिस्टेंस जोन को ऊपर की तरफ ब्रेकआउट किया तो अभी हायर टेरिटरीज में ही जाने के लिए प्रयासरत है। डॉलर इंडेक्स और भी ज्यादा स्ट्रेंथ मीन्स इसमें बाकी है। दैट बीइंग द केस, जो इनिशियल रेजिस्टेंस लेवल हो सकता है वो है आपका 107.3040 एंड 108.00 से 108.20 का टू माइनर रेजिस्टेंस लेवल्स हो सकते हैं। यहाँ पे अभी रिवर्सल का कोई नामो निशान नहीं है। अगर डॉलर इंडेक्स ट्रेडिंग इंस्ट्रूमेंट होता तो buy dips might have been considered, but since index is not a trading instrument, that being the case other currencies में हम अकॉर्डिंगली प्ले आउट कर सकते हैं। डॉलर रुपी कंसोलिडेशन जारी है। बेसिकली ये ब्रेकआउट के लिए काफी तैयारी कर रहा है, लेकिन invisible hands are equally means holding और defending the dollar rupee levels. So अभी क्या लगता है, क्या लगता है कि एक छोटा ट्रिगर का बाकी है। जैसे एक छोटा ट्रिगर आएगा ऐसा लगता है कि फिर दोबारा ये आपका 8350, 8360 के ऊपर जाके एक नया रेंज बनाने का प्रयास करेगा। मे बी अगर इस लेवल को तोड़ देता है, दैट मीन्स 83.3040 लेवल्स को तोड़ देता है, पॉसिबली 8370 से 8390 may be the next your 70 से आपका 90, 90 ये level may be the next resistance level ऐसा प्रतीत होता है। उसका भी रीजन कभी मैं डिस्कस करूंगा क्यों लगता है कि 70 टू 90, 83 पॉइंट अगर 83, 40, 50 का रेंज को ब्रेकआउट करके ऊपर की तरफ जाता है तो वाई, सो उसको कभी और, और डिस्कस करेंगे। लेकिन एज ऑफ नाउ लगता है कि अगर ये ब्रेकआउट करता है तो 83, 70 से 83, 90 levels is, is expected to be the next resistance zone. GBP dollar, GBP dollar में सेल अपटिक्स बरकरार है और भी इस, इस काफी पिटाई हो गया, वीकनेस बहुत भर भर के है। वीकनेस जैसे डॉलर इंडेक्स ऊपर जा रहा है वैसा ही जीबीपी डॉलर नीचे की तरफ आ रहा है। सो यहाँ पर भी आपका कंटिन्यूएशन से sell upticks. GBP INR hundred and one point आपका जीरो वन अभी है। सो, यहाँ पर भी सेल अपटिक्स कंटिन्यू है जब तक रिवर्सल कोई नहीं दिखता। EURO डॉलर पे भी सिमिलरली ये जो रेजिस्टेंस था उसको तोड़ के नीचे चला गया है। कौन सा सॉरी सपोर्ट लेवल जो था 105 1.0520 से 40 का एक सपोर्ट लेवल था, उसको भी तोड़ के नीचे चला गया है। That being the case यहाँ पे इस लेवल को तोड़ने के बाद तो और भी ज्यादा भयंकर नीचे की तरफ हमें लगता है। अभी भी पूरा ब्रेक डाउन नहीं किया है, अभी भी पॉसिबिलिटीज है कि यहाँ पे सपोर्ट लेके वो करे, ऊपर की तरफ बाउंस बैक करे। अगर बाउंस बैक नहीं करता है तो बिलो पेरिटी EURO डॉलर में हाँ थोड़ा सा टाइम लगेगा, बिकॉज ये जो चार्ट है ये वीकली चार्ट है एंड ये जो चार्ट है ये डेली चार्ट है, तो इसमें अगर सस्टेन कर नहीं पाता है then in such a case euro dollar again below parity जाने के लिए तैयार हो सकता है। That being the case euro INR पे हमारा जो नेक्स्ट टारगेट है 8630 से 8650 के तरफ, करंटली इट इज एट 87.50। यहाँ पर भी काफी अच्छा वीकनेस है, सो सेल अपटिक्स में भी कंसीडर्ड here. ये डॉलर येन 149.45, ये 150 छूने के लिए जस्ट तैयार, मीन्स छू छू बोल के आ रहा है, मीन्स उस लेवल को। तो जब तक बीओजे कुछ नहीं करता है, आइदर डायरेक्ट इंटरवेंशंस और पॉलिसी रेट डिसीजंस, तब तक ये मीन्स येन डेप्रिसिएशंस चलता रहेगा। येन आईएनआर यहाँ पर भी मीन्स धुलाई पे धुलाई हो रहा है, means sell off weaknesses, so reversal का कोई नामो निशान नहीं है। सो, जब तक नहीं है मीन्स कंफर्मेशन के लिए हमें इंतजार करना पड़ेगा। ब्रेंट क्रूड, जैसे कि हमारा ये एक्सपेक्टेशंस था कि यहाँ पे आप देखोगे ये ब्रेकआउट किया फिर बाउंस बैक किया, सपोर्ट लेके ऊपर गया। सिमिलरली ये ब्रेकआउट किया फिर बाउंस बैक करके सपोर्ट करके अभी ऊपर जा रहा है। दैट बीइंग द केस, और नया टेरिटरी में ये जाने के लिए तैयार हो रहा है। नया टेरिटरी मीन्स और भी हायर लेवल्स पे ये जाने के लिए तैयार हो रहा है। So it is going to put some extra और एडिशनल प्रेशर। अभी यूएस टेन ईयर जो 4.608 है तो यहाँ पर भी ऊपर की तरफ ही जा रहा है आपका। एंड यूएस टू ईयर ट्रेजरी जो है कल यहाँ पे नीचे की तरफ गया नहीं, हमारा ये एक्सपेक्टेशंस था ये कि 25 सितंबर के लो के नीचे it may test the support trend line support levels, लेकिन थोड़ा सा डीप डाउन करके फिर वापस बाउंस बैक किया। करंटली एट 5.13। देखने वाला बात यही है कि the difference, the inverse curve का जो डिफरेंस है वो है आपका 53 बेसिस पॉइंट्स का, जो एक टाइम पे 108, 110 तक चला गया था, अभी है आपका 53 बेसिस पॉइंट्स। ये डिफरेंस रिड्यूस हो रहा है। बट वही है यूएस टेन ईयर ट्रेजरी जितना ऊपर जाएगा मीन्स आपका यूएस इकोनॉमी के ऊपर हमें मीन्स मीडियम टर्म में, इमीडिएट शॉर्ट टर्म्स नहीं, मीडियम टर्म्स में हमें थोड़ा सा फॉलो थ्रू रखना है क्या होता है आपका, because ultimately that is going to impact our Indian economy also. So currency pre market analysis अभी के लिए इतना ही। आशा करता हूँ ये प्रेजेंटेशन आपको अच्छा लगा होगा। If so like कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, and also those who have not subscribed to my channel, request all to subscribe. So यहीं पे I am signing off. Thank you and bye bye.